नमस्कार किशान भाई हो आज मैं शोयडीन में लगने वाली फ्ली बेदक या फ्ली छेदक कीट के नियन तन्रड के बारे में बताऊँगा सोयबीन में लगने वाला फली बेदग या फली शेदग कीट वेसे तो बहुत सारी पसलों में लगता हैं जैसे कि तुवर, कोटन, टमाटर इत्यादी में लगता हैं और सोयबीन में लगने वाला ये कीट सोयबीन का एक परमुक कीट हैं जो कि फूलों की अवस्ता में सोयबीन को बर्सित करता हुआ पाया गया है ये सोयबीन में बहुत सारा नुकसान कर सकता है ये 5% से लेकर के 95% तक सोयबीन में नुकसान कर सकता है ये एकल रूप से सोयवीन की पचल में नरम फूलों कलियों इत्यादि में अपना अंड़ा देती हैं और 3-5 दिन में ये ये अंडे लारवा में परिवर्थित हो जाते हैं लारवा लगवक 15-20 दिन की तक रहती हैं इसके बाद इस संक्री में परिवर्थित हो जाती हैं मैं आपको बताऊंगा स्वयवीन में ये फूलों फलियों नरम कलियों इत्यादी को खाता हैं जिससे की अफुलन की समस्यां प्यदा होती हैं अब अफुलन की समस्यां से निजात पाने के लिए आप इसका इसका नियंतन करना बहुत जरूरी है एक इसकी पचान एक और है कि इसमें यह अपना स्वयवीन की फलियों में पना सिर्दसा करके खाती हैं और बाकी का सिर बाकी का सरीर का जो बार रहता हैं यह इसकी पचान है अब इसके लारवा को पचान करने के लिए इसमें लारवा में लंबवत दार्या रहते हैं जिससे इसको पचान सकते हैं वेसके पचान करने के लिए इसमें जो नीचे के पंक रहते हैं इसमें काले कलर की नीचे के साइड में काले कलर के गरे काले कलर के दब्बे रहते हैं जि 250 CC जो इंसेक्टिसाइड रहता है उसका इस्प्रेक करना चीए इसकी मातरा 1250 मिलिलीटर परती हेक्टर के इसाफ से हैं इसके बाद भी अगर यह कंट्रोल नहीं होता है तो इंडोक्सा कार्ब 15.8% इसी होता है इसकी मातरा 133 मिलिलीटर परती हेक्टर के इसाफ से हैं यह घर अगर इंसेक्टिसाइड यह का आठहारेव पांचपरसेंट एकसे से का एकषबाश में ग हीटर के दानी करना चेह कर नाच इंस प्राइब ऑानाय। प्रियोग करना चीए अब स्वाइबिन में लगने वाले फली बेज़क एच्छे दे कीट का जेविक नियंतन करने के लिए आप फिरोमोन ट्रेप्स का उपयोग कर सकते हैं यह नुकलेर पोलिहेड्रोसिस वाइरस जो हेलिको वर्पा आर्मिजरा विशिस्ट होता है उसका प